यह क्रियेटिव एट्री एंडेट का बोर्ड है दोस्तों इस बोर्ड में कुछ भी नहीं बचाया है पानी में डूबने के कारण रस लगके सारी इसके कंपोनेंट खराब हो वेते हैं इसी को बहुत मुश्किल से मैंने बचाया है तो इसे बनाते हैं और देखते हैं कि यह बसता है कि नहीं और यह बैट्री अपरेटेड होगा और इसमें कोई भी समान में उरिजनल यूज नहीं करूंगा स्रिफ पीसीबी के सिवा है तो इसे शुरुआत करते हैं यह क्रियेट इसे शुरुआत करते हैं अगे उसे फिट कर लें तो फिट करने के बाद शुरुआत करेंगे जैसे कि देख रहें अब फिटिंग हो गई है और कहां कौन से क्या पार्ट लगेगा और यहां पर यहां पर लगेगा जो मैं आपको दिखा देता हूं तो फिर इसे लगाते हैं पहले वाला यहां पर एक है और दूसरा एक यहां पर है तो मैं लगा लेता हूं उसके बाद पिर आगे तक लेगेंगे आप कर पिसीटर को लगाते हैं कर दो कर दो कर देख दो आख और यह चाहिए और यह चाहिए अच्छिंग कर लेंगे इसां इसके बाद इंप लगाए दे चुका है अब इसके output capacitor को लगाएंगे जोनों output capacitor यहां और यहां लगी है तो अब इसे लगा देते हैं इसके बाद अब इसके बाद अब 10K लगाएंगे फोर नमबर पीन में ग्राउन के तब इसे लगा लेते हैं यह दो नमबर पीन में ग्राउन्ड आएगी उसमें इसे ग्राउन्ड करना है और यह इसका नमबर पीन है तो इसको देख लेना है ग्राउन्ड को और इसे चुल्डिंग कर लेते हैं यह यह केपसिटर लग गई है और इसके बाद अब फोर्टी नमबर पीन से टेन के के को ग्राउन करें गेंगे। इस परनेक्शन करेंगे। पावर को 10K से करेंगे उसके बाद पावर के बाद स्पीकर कनेक्शन और पावर होगी और इन्पूट कनेक्शन बस यह रेडी तो 10K को लगाते हैं यह 10K यहां पर लगा दीगी जोस्तों यहां पर और अब अब और हाँ इसके सब्सक्र के लिए cej क्वाली करेंगें दोस्तों अगर आधिय लेक्रोथरी क कर सकते हैं वन माइक्रो फर टक पर माइनस बाहर की तरफ रेगी इंपूट के साइड में याद रहत नहीं हो गि और अब और इंपूट का कनेक्शन उपर देख लिए जूम करके यहां टेन के लग दिया है सारे कंपोनेंट यहां पर बैठ गया है अब सिफ इंपूट और पावर कनेक्शन और स्पीकर के लिए आउटपूट लगाते हैं जी तो इसको साथ नमर से ग्राउंड करेंगे सीधे यहां पर एक जंपर लगाएंगे कि सोट ना हो बहुत साधानी से जंपर को लगाएंगे साथ नमर में पिश्वार के लिए सीधे सोट ना हो इसका अच्छा लखेंगे करेंगे जैसे कि अब देख रहें सारे कनेक्शन हो गए हैं सबुफ़र और सेटलेटी स्पीकर का सब कुछ इन्पूट यह पावर है दोस्तों यह निकल मिधलियम बैटरी यह यह तीन की सीरीज है तो लगबग 12 गोल्ट के आसपास यह दे देती है हाला कि चार्ज कम है पर यह अभी बजाने के टेस्ट करने के लिए काफी है इस पीकर खुले आनने के कारण आवाज काफी कम आ रही है इसे हम लोग बड़े सबूफर और बॉक्स के साथ बजा कर देखेंगे एक छोटी सी गारी के लिए काफी है छोटी हाथी या किसी भी इस टाइप के गारी वेगल के लिए काफी अच्छी है इसे इस्तमाल कर सकते हैं किसी भी गारी में और आउट्डोर में बैट्री अपरेटेड तो इसका यह पार्ट वन वीडियो है पार्ट टू में हम लोग सबूफर देखेंगे इसके साथ लगाएंगे और कंप्लीट करेंगे इस वीडियो को तो अगर वीडियो अच्छे झाल